हेलो स्टूडेंट्स, बच्चों कैसे हो? उम्मीद करता हूँ कि बहुत अच्छे होंगे और एकदम मस्त होंगे। बच्चों मस्त रहना बहुत ज़रूरी है, स्वस्थ रहना भी बहुत ज़रूरी है, तभी पढ़ाई की जा सकती है। हम तो ये कहते हैं कि आप भले ही थोड़ी कम देर पढ़े, लेकिन जितनी देर पढ़े हंड्रेड परसेंट कंसंट्रेशन से पढ़े, देखें कि काम कैसे नहीं होगा। अगर आपका कंसंट्रेशन कम है और आप दिन भर पढ़ रहे हैं तो इसका मतलब आप कुछ नहीं पढ़ रहे हैं। इस एक टॉपिक लिख रखा है हमने बोर्ड पर, ट्रिगोनोमेट्री। बच्चों कहा जाता है, क्या कहते हैं कि हम खुद कहते हैं कि जिसको अलजेब्रा नहीं आया वो क्लास टेन तक का मैथ बहुत मुश्किल से, बहुत ही मुश्किल लगने लगेगा, और जिसको ट्रिगोनोमेट्री नहीं आई फिर वो इलेवन ट्वेल्थ और आगे का मैथ उसको पढ़ना बहुत मुश्किल होगा। लेकिन यहाँ पर मैटर अलग है कि एसएससी के कुछ एग्जाम्स में क्या होता है कि ट्रिगोनोमेट्री आया करती है, ठीक है। जैसे कि सीजीएल में सेकेंड लेवल में जो है वो ट्रिगोनोमेट्री अच्छी खासी पूछी जाती है। मैंने कुछ क्वेश्चंस भी ट्रिगोनोमेट्री के अपलोड कर रखे हैं और आप लोगों ने देखे भी होंगे, कमेंट भी किया है, उम्मीद है कि सबको अच्छे लगे होंगे। अगर नहीं देखें तो आप उनको देखें। और यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा बेसिक्स, हालांकि मैंने बहुत सारी वीडियो ट्रिगोनोमेट्री के अपलोड कर रखी हैं, अगर आप उनको देख लेंगे तो आपको और ट्रिगोनोमेट्री एक्स्ट्रा करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन let us consider again what are the basics of the trigonometry, ठीक है। तो ट्रिगोनोमेट्री होता क्या है, और इसके लोग कहते हैं ना कि ट्रिगोनोमेट्री के फार्मूले आ गए बस काम हो गया, ये हंड्रेड परसेंट करेक्ट नहीं है। फार्मूले मान लो कि मैंने लर्न कर लिए, लेकिन उन फार्मूला का मुझे एप्लीकेशन तभी आएगा जब मैं क्या करूँगा कि उनकी प्रैक्टिस करूँगा, ठीक है। तो वीडियो बच्चों, और दूसरी बात ये कि वीडियो आप जब भी देखा करें तो आप कंप्लीट वीडियो देखा करें आप, और उस टाइप के क्वेश्चन को करने की कोशिश किया करें। ट्रिगोनोमेट्री जो है सिर्फ फार्मूले ही सफिशिएंट नहीं है, आपको उस टाइप के क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। तो मैं छोटी-छोटी सी वीडियो में आपको छोटे-छोटे कंसेप्ट्स बताऊंगा, अगर आपने हंड्रेड परसेंट उनको देखते रहे तो ये मेरी गारंटी है कि आपको ट्रिगोनोमेट्री आएगी, ठीक है। ट्रिगोनोमेट्री के साथ में बच्चों क्या है कि अलजेब्रा के कुछ फार्मूले भी लगा करते हैं, तो मैंने पहले बता रखा है कि अलजेब्रा की जो आइडेंटिटीज हैं वो कौन-कौन सी आइडेंटिटी बहुत अच्छी सी आइडेंटिटी है, आप वहां से देख सकते हैं। तो let us consider what is the trigonometry and how we have to utilize that trigonometry in the questions. बहुत बड़ा टॉपिक है, बहुत वास्ट टॉपिक है, बहुत सारी जगह यूज होता है। जो हम आप तक पहुंचा रहे हैं वो भी ट्रिगोनोमेट्री का एक पार्ट है। मतलब आप जो हमें देख रहे हैं या फिर जो ये जो सेटअप लगा हुआ है ये भी एक तरीके से ट्रिगोनोमेट्री से ही लगा हुआ है।
ठीक है, तो देखते हैं भाई कि व्हाट इज द ट्रिग्नोमेट्री और उसका क्या बेसिक्स होता है। बच्चों, ट्रिग्नोमेट्री का सबसे पहला कंसेप्ट ये है कि एक राइट एंगल ट्रायंगल में ही ये पढ़ी जाती है। तो मैंने क्या किया कि एक राइट एंगल ट्रायंगल इस तरीके से ड्रॉ कर लिया। ठीक है, यानी ये हमने क्या बनाया है, ये एक राइट एंगल ट्रायंगल है। थोड़ा सा लाइन टेढ़ा मेढ़ा हो गया, कोई बात नहीं, आपके समझने के लिए बहुत है। इसका नाम डाल लिया, मान लो कि ए बी सी। ये राइट एंगल ट्रायंगल बच्चे हम इस तरीके से भी बना सकते थे, कैसा भी हो, लेकिन एक एंगल क्या हो कि 90 डिग्री का होना चाहिए। ठीक है, अब ये ये ट्रिग्नोमेट्री लिखा हुआ है, इसमें ट्राई का मतलब तीन और गोनो का मतलब क्या होता है कि जो है हमारा ये वर्ड एक्चुअली में ग्रीक वर्ड से डिराइव्ड है। ओके, तो मुझे वो ग्रीक वर्ड से डिराइव्ड है, इससे कुछ लेना देना नहीं है। हमारा सीधा सा कंसेप्ट क्या है कि ट्रिग्नोमेट्री होता क्या है, it is the ratio of the angles with the, it is the ratio of the sides with the angles, मतलब in a right angle triangle, मतलब एक किसी राइट एंगल ट्रायंगल में साइड्स का रेशियो किसी एंगल के साथ में। ठीक है, मतलब एक रिलेशन सेटअप करेंगे साइड के रेशियो के साथ में किसी एंगल का। तो मतलब मुझे एंगल भी पता होना चाहिए और साइड्स के बारे में जानकारी होनी चाहिए, और एक कंडीशन सबसे बड़ी ये कि ये एक एंगल 90 डिग्री का होना चाहिए। ठीक है, अगर मान लो कि ये एंगल 90 डिग्री का हो गया तो इसका मतलब ये और ये क्या हो गया, दो एक्यूट एंगल हो गए। ये और ये क्या बन गए, दो एक्यूट एंगल हो गए, यानी लेस देन 90 डिग्री हो गए। हमने क्या किया कि जैसे इसको हम एंगल सी मान सकते हैं, तो हम इसको एंगल ए मान सकते हैं, ये तो एंगल बी है ही। तो हमने क्या किया कि एक ग्रीक वर्ड होता है जिसको कि हम क्या कहते हैं, थीटा कहते हैं। ठीक है, हमने इसको क्या सपोज कर लिया कि ये एक थीटा एक एंगल है और थीटा क्या है कि less than 90 degree, is less than 90 degree. ठीक है भाई, हम ऐसा भी लिख सकते हैं एंगल सी और is less than 90 degree, यानी एक्यूट एंगल है, angle A is less than 90 degree, A angle A थोड़ा सा ऐसा लिख लेते हैं। ठीक है, अब तो ए, भाई एक राइट एंगल ट्रायंगल में एक 90 डिग्री का है तो बाकी इन दोनों का सम कितना होगा, 90 के बराबर होगा। इसको मैंने थीटा मान लिया तो ये थीटा क्या है मेरा, लेस देन 90 डिग्री के होगा। अब आपको बहुत ध्यान से देखना है, मान लो कि ये थीटा है, थीटा के सामने वाली साइड क्या होती है? परपेंडिकुलर हुआ करती है। क्या कह रहा हूं मैं? थीटा के सामने वाली साइड हमेशा क्या होती है? परपेंडिकुलर होती है। ये थीटा है ना, तो थीटा के सामने ये वाली साइड है, तो इसको हम क्या कहेंगे? परपेंडिकुलर कहते हैं। ठीक है, हिंदी में इसको कहते हैं लंब। ओके, तो ये परपेंडिकुलर हो गया। अगर मान लो कि बच्चों हमारा ये थीटा होता तो हमारा क्या होता है? ये परपेंडिकुलर होता। ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है ये कि the opposite side of theta is always be a perpendicular, यानी थीटा के जो सामने वाली साइड है वो क्या होगी? वो परपेंडिकुलर होगी। ठीक है, तो अब ये परपेंडिकुलर हो गया और जो लॉन्गेस्ट साइड है उसको हम हाइपोटेन्यूज कहते हैं। इसमें ये परपेंडिकुलर है, ये लॉन्गेस्ट साइड है, तो ये क्या हो गया? हाइपोटेन्यूज हो गया। और जिस पर ये थीटा स्टैंड कर रहा है उसको हम क्या कहते हैं? बेस कहते हैं। तो ये हमारा क्या बन गया? बेस बन गया। मतलब ये परपेंडिकुलर, ये हाइपोटेन्यूज और ये इसको हम क्या कहते हैं? इसको हम बेस कहते हैं। इसको ये क्या हो गया? लंब हो गया, ये आधार हो गया और ये हमारा कर्ण हो गया। इसको हम हिंदी में ये कहते हैं। तो बच्चों जब भी हम मैथ पढ़ा करते थे, मैथ पढ़ना हमने शुरू किया तो सबसे पहले क्या आता था कि नेचुरल नंबर्स आते थे। नेचुरल नंबर यानी one two three four five six इस तरीके से, तो वो हमारी काउंटिंग थी। तो ऐसे ही ट्रिग्नोमेट्री के अंदर क्या है कि हमारे पास सिक्स ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज होते हैं जो कि मैं आपको बता रहा हूं। तो वो सिक्स ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज क्या होते हैं, मैंने मान लिया यहाँ पर sine theta, cos theta, tan theta, cot theta और सेक थीटा और कॉसेक थीटा। ठीक है, ये कितने हैं? सिक्स ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज हैं। और ये सिक्स ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज अगर हम इस डायग्राम से देखें तो मैं आपको बताता हूं कि क्या बनता है। यानी साइन थीटा, यानी जब ये थीटा है ना तो ये परपेंडिकुलर है, तो परपेंडिकुलर अपान में हाइपोटेन्यूज के बराबर होता है। कॉस थीटा किसके बराबर होता है? बेस अपान में हाइपोटेन्यूज के बराबर होता है। टेन थीटा किसके बराबर होता है? परपेंडिकुलर अपान में बेस के बराबर होता है। कॉट थीटा किसके बराबर होता है? बी अपान में पी के बराबर होता है, यानी बेस अपान में परपेंडिकुलर होता है। सेक थीटा हमारा क्या होता है? ए एच अपान में बी के बराबर होता है, यानी हाइपोटेन्यूज अपान में बेस। और कॉसेक थीटा हमारा किसके बराबर होता है? ए एच अपान में पी। ठीक है, इसके हिसाब से भी ऐसे ही चलेगा, बस आपको क्या लिखना है, ये परपेंडिकुलर, ये बेस और ये हाइपोटेन्यूज। ठीक है भाई, इसकी साइड ए बी सी है, तो अगर साइड के अकॉर्डिंग लिखेंगे तो ये क्या हो जाएगा, थोड़ा सा चेंज हो जाएगा।
<clears throat> तो ये बच्चे सिक्स ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज हैं जो कि जो ट्रिग्नोमेट्री की ए बी सी डी मान लो, मैथमेटिक्स का वन टू थ्री मान लो, जो कि हर एक स्टूडेंट को आना ही आना है। ठीक है, तो अब इतने सारे आपसे कैसे लर्न होंगे, एक बार में लर्न नहीं होते। तो उसके लिए क्या हमारे पास बहुत सारे कोटेशंस होते हैं, तो उनमें एक कोटेशन हमने लिखा क्या कि पंडित बद्री प्रसाद और हर हर बोले। ये जब जब कभी हम पढ़ा करते थे अब से तीस पैंतीस साल पहले, तब भी ये हमारे टीचर यही बताया करते थे, पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले। या आज की डेट में क्या कहते हैं कि पाकिस्तान भूखा प्यासा हरा हरा भारत। ठीक है, तो अब इससे निकल क्या रहा है, ऊपर से नीचे की तरफ एरो बनाया हमने, तो हमारे पास ये साइन है, ये कॉस है, ये टेन है। ठीक है, नीचे से ऊपर की तरफ एरो बनाया तो ये हमारे पास कॉट है, ये हमारे पास क्या है, सेक है, और ये हमारे पास क्या है, कॉसेक है। ठीक है, तो अच्छा अब देखो यहाँ पर एंगल लिखा हुआ है बच्चों, बिना एंगल के इनकी कोई सी भी वैल्यूएशन नहीं है, बिना एंगल के इनकी कुछ भी वैल्यू नहीं है, इसलिए जब भी लिखा जाएगा ये एंगल के साथ में रहेगा। तो अब ये साइन थीटा यानी परपेंडिकुलर अपान हाइपोटेन्यूज ये है, बी अपान में एच कॉस, पी अपान में बी टेन, नीचे से क्या है कि इसका ये रेसिप्रोकल है, मतलब टेन का रेसिप्रोकल हमारा क्या होता है, कॉट, कॉस, कॉस का रेसिप्रोकल सेक, और इसका रेसिप्रोकल क्या होता है कि कॉसेक हुआ करता है। ठीक है ना, तो अब तो इसका मतलब ये हुआ कि हम कुछ रेसिप्रोकल्स अगर लिखना चाहें तो साइन थीटा बराबर क्या होता है कि वन बाई कॉसेक थीटा भी हुआ करता है, और कॉसेक थीटा बराबर क्या हो सकता है, ऐसे ही वन अपान में साइन थीटा भी हुआ करता है। ऐसे ही बाकियों का भी हम लिख सकते हैं कि कॉस थीटा किसके बराबर होता है, वन बाई सेक थीटा के, और सेक थीटा किसके बराबर होता है, वन बाई कॉस थीटा के। ठीक है, अब टेन थीटा किसके बराबर होता है, यहाँ लिख लेता हूं मैं कि tan theta is equal to होता है हमारा किसके इक्वल, साइन थीटा अपान में कॉस थीटा, और कॉट थीटा बराबर होता है बच्चों कॉस थीटा अपान में साइन थीटा। ठीक है, आप इतना देखिए अच्छे से, समझिए इसको, ताकि आगे का जो वीडियो हो उसको आप बहुत अच्छे से जान पाएं।
जब तक ये इतनी बातें नहीं मालूम पड़ेंगी, हम बहुत सारी बातें अगर एक ही वीडियो में बता देंगे तो आपको क्या होगा कि कंफ्यूजन क्रिएट होगा। ठीक है, तो वीडियो अगर अच्छी लगे तो आप ज़रूर लाइक करें। चैनल अगर सब्सक्राइब नहीं कर रखा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि बहुत अच्छी अच्छी सी ट्रिक्स बताऊंगा मैं आपको। जैसे अब ये लर्न करने के लिए ही मैं आपको ट्रिक बता सकता हूँ, या ये ट्रिक जैसे मैंने बताया तो आपको वो ट्रिक के साथ में पूरा चैप्टर करा दूंगा, मज़ा आ जाएगा आपको, बहुत अच्छी सी वीडियो लगेंगी। चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। Thank you.